हेलो एवरीवन, आपके अपने YouTube channel study point RC पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम चर्चा करने वाले हैं जो हमारे Haryana Circle के अंदर 9/1/2022 को वैकेंसी 2000 जो थी हमारे 2020 की, उसका जो PA/SA के लिए एग्ज़ाम हुआ था, G D S to P S A, M T S to P S A या पोस्टमैन टू PSA, वो एग्ज़ाम हुआ था, उसके आज हम आंसर की सॉल्यूशन करने वाले हैं। तो आप जितने भी साथी देख रहे हैं वो साथ साथ में आंसर देते रहें, क्योंकि ये पेपर है, मैंने देखा है, एनालिसिस किया है, काफ़ी लेंथी है। आपको भी यहाँ पर पता चलेगा कि आपकी कितनी तैयारी है, तो आप साथ साथ में आंसर ज़रूर देते रहें। और मैं क्वेश्चन कंप्लीट ना पढ़ते हुए मैं क्वेश्चन पे टिक लगाता रहूँगा और आप अपने आंसर कमेंट बॉक्स में लिखते रहिए, क्योंकि अगर मैं पूरा क्वेश्चन पढ़ के इसको मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा तो वीडियो डेढ़ से दो घंटों के बीच चली जाएगी आराम से। तो आप केवल जो मैं क्वेश्चन के टिक आंसर लगा रहा हूँ वो आप ध्यान से देखते रहिएगा। और फिर भी कोई भी गलती रह जाती है, कोई भी क्वेश्चन में अगर गलत टिक लग जाता है या मैं मेरे से कोई गलती हो जाती है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखें और उसका मैं ज़रूर सॉल्यूशन जो है अपडेट सॉल्यूशन आपको देने की कोशिश करूँगा। वैसे मैंने आंसर है लगभग 99.9% एक्यूरेसी करने के की कोशिश की है, फिर भी कोई भी गलती रह जाती है तो आप हमें ज़रूर बताएं। तो मैं साथ साथ में बीच बीच में बोलता रहूँगा, बीच बीच में अगर छोटा क्वेश्चन आ, आ जाएगा तो बोलता रहूँगा। वैसे हम पहले क्वेश्चन को पढ़ ही लेते हैं और कुछ क्वेश्चन हैं जो लेंथी हैं उनको हम वैसे ही टिक मार्क से कर लें। तो पहले क्वेश्चन के अंदर मानना बोला गया है निम्नलिखित में से किसे एक निश्चित पता नहीं माना जाएगा। तो यानी कि article address to a class of person in contradiction to particular person और फर्म, ये इसके ऑप्शन हैं। और ये ऑप्शन नंबर एक है, ये दो तीन चार, इनमें से हमको बताना है कौन सा एक निश्चित पता नहीं माना जाएगा। तो इस क्वेश्चन के अंदर हम देखें यहाँ पर बोला गया नहीं माना जाएगा, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपके है जो डी नंबर ऑप्शन है वो यहाँ पर क्या हो रहा है, राइट हो रहा है। कैसे हो रहा है, नहीं माना जाएगा। वन थर्ड और फोर्थ है वो नहीं है, और है कौन कौन से वो देख लेते हैं। किसी निश्चित व्यक्ति या माध्यम से संबोधित, किसी निश्चित व्यक्ति के लिए संबोधित पत्र माना जाता है, और ये आपके है फाइव नंबर निश्चित स्थान या वितरण क्षेत्र का संबोधित पत्र। तो ये तो होते हैं, नहीं पूछा है तो वन और थर्ड और फोर्थ यहाँ पर राइट आंसर होगा। तो इस तरह क्वेश्चन थोड़े लंबे हैं, थोड़े से लैंग्वेज है थोड़ी हार्ड सी है, तो इसलिए मैं क्वेश्चन पे डायरेक्ट आपको टिक लगाते रहूँगा। और बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको बता दिया है, डी है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, क्वेश्चन नंबर दो है, इसका राइट आंसर आपके होगा बी, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट बढ़ते हैं तो पैटर्न और सैंपल पैकेट के वजन सीमा आपको बतानी है, इसका राइट आंसर आपके होगा ऑप्शन नंबर टू के जी वन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके, नेक्स्ट क्वेश्चन है fourth number question, third number fourth number question है, कोई भी मान लो आईपीओ खो जाने के, नष्ट हो जाने के संबंध में पूछताछ के लिए आवेदन जमा करने की समय सीमा क्या है, लिमिट पूछी गई आपसे। तो इसके अगर आपसे पूछे क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर, तो इसका राइट आंसर है बी, ऑप्शन नंबर बी, जारी करने के महीने के अंतिम दिन से बारह महीने के भीतर, within twelve month from the last day of the month issue. तो इसका राइट आंसर होगा आपके बी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पाँच नंबर क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर होगा आपके option number C, option number C यहाँ पर इसका क्या होगा राइट आंसर, पहले के बराबर दूसरा मनी ऑर्डर का कमीशन। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा आपके सी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स नंबर, आपके सिक्स नंबर क्वेश्चन पर हम देखें तो इसका ए नंबर राइट आंसर होगा। यहाँ पर अगर आप सभी स्टेटमेंट पढ़ोगे तो ए नंबर यहाँ पर राइट है। तो आपको तेलंगाना सर्कल का मुख्यालय बताना है, तो मुख्यालय इसका है हैदराबाद। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, जो बुक पैकेट कंटेनिंग जो बुक है वो प्रथम श्रेणी कौन से जो सरफेस के साथ संचरण दिया जाता है। तो यहाँ पर आपको इसका राइट आंसर मिल है ऑप्शन नंबर ए, सतह या सरफेस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई भी पार्सल अगर आपको लेटर बॉक्स के अंदर प्राप्त होता है तो उसको हम रजिस्टर्ड पार्सल मानेंगे। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर क्या रहेगा आपका राइट रहेगा। तो next question tenth number question, tenth number question के अंदर आपसे जो भी आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट है वो सभी स्टेटमेंट आप दोनों भाषा में पढ़ सकते हैं और साथ साथ में अपने आंसर भी देते रहें आपके सामने हैं। और इसका टेन नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपके डी, इनकरेक्ट डी नंबर आपके है वो राइट होगा, तो डी नंबर यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी ग्यारह number question, eleven number question, तो इसका राइट आंसर होगा आपके बी, सीमा शुल्क अधिकारी यानी कि कस्टम ड्यूटी आर. तो यहाँ पर शिकायतों का निपटान किसके द्वारा किया जाता है, जो कस्टम ड्यूटी ऑफिसर है ऑथराइज है उसके द्वारा किया जाता है। तो ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, इसका राइट आंसर होगा आपके option number C, option number C. Next question है थर्टीन नंबर क्वेश्चन है, तो थर्टीन नंबर क्वेश्चन की हम बात करें तो इसका राइट आंसर होगा आपके बी।
B right answer, B sorry B शुल्क नहीं लगेगा यहाँ पर जो आपके अंध साहित्य है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट रहेगा। विदेशी डाक में पंजीकृत शुल्क पैकेट को लिए कितना शुल्क देना आवश्यक है, तो राइट आंसर होगा यहाँ पर बी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फोर्टी नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपके ए नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट है कि विदेशी डाक यहाँ पर श्रेणियाँ पूछी गई है, लेटर पोस्ट और पार्सल पोस्ट है। तो फिफ्टी नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको बतानी है कि इनकोरेक्ट ऑप्शन बताना है, कौन सा इनकोरेक्ट ऑप्शन है। तो यहाँ पर राइट आंसर देखें तो यहाँ पर राइट आंसर होगा इनकोरेक्ट ऑप्शन आपके पंद्रह नंबर क्वेश्चन के अंदर C the post office undertakes, तो ये राइट आंसर आपके है ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पर क्या होगा, राइट आंसर होगा। सिक्सटी नंबर क्वेश्चन आपके option number C. Next question का सेवनटीन नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर आपका बताना है, तो सेवनटीन नंबर क्वेश्चन का आपके राइट आंसर डी ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको है आपके सामने नाइनटीन नंबर क्वेश्चन, तो यहाँ पर पूछा गया है कि एयरमेल लेटर के लिए आपको कितने वजन से अधिक नहीं होना चाहिए। तो नाइनटीन नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर है टू के जी से ऊपर नहीं होना चाहिए, तो राइट आंसर होगा आपके B C. Nineteen number question का टू के जी राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने twenty number question, twenty number question का राइट आंसर आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में भी लिखना है। तो इसका राइट आंसर होगा आपके डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने ट्वेंटी वन, तो दर्पण की यहाँ पर आपको पूछी गई है फुल फॉर्म, तो आपके ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर क्या रहेगा आपके इक्कीस नंबर का digital advancement of rural post office of in new India, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर क्या रहेगा, राइट रहेगा। ट्वेंटी टू के अंदर आपसे पूछा गया कि IT आधुनिकीकरण परियोजना के साइलो जिसका उद्देश्य, तो इसके अंदर आपको बताना है कि कौन सा जो आपकी है सिस्टम है IT environment का, उसके अंदर जो आपके project IT modernisation project aims preparation of the employee of the department enable then function प्रभावी ढंग से कार्य करने के लिए तैयार गया है। ट्वेंटी टू का राइट आंसर होगा। तो चेंज मैनेजमेंट परिवर्तन के लिए पूछा गया तो चेंज मैनेजमेंट यहाँ पर राइट आंसर होगा। तो एच डी एम एस का फुल फॉर्म आप बताना है आपको। ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन का अंदर आपसे अगर देखें तो help desk management system right answer होगा option number A. Twenty four number डाक बचत बैंक के ग्राहकों के लिए मोबाइल बैंकिंग भारतीय डाक में कब शुरू की गई थी? ट्वेंटी फोर नंबर का राइट आंसर होगा पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को शुरू की गई थी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर क्या रहेगा आपका, राइट रहेगा।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने ट्वेंटी फाइव नंबर। तो इसके अंदर आपको बताना है उस परियोजना का नाम बताना है जिसका उद्देश्य डाकघरों के डाकिया कर्मचारी को स्मार्टफोन जैसे आवश्यक उपकरण की आपूर्ति कौन करता है। तो इसका राइट आंसर होगा आपके mail operation M O H, mail operation hardware operations hardware, तो एम ओ एच इसका राइट आंसर होगा। तो ट्वेंटी फाइव तक आपके क्वेश्चन हो चुके हैं और साथ साथ में आपको इनके राइट आंसर भी देने हैं। तो नेक्स्ट आपके सामने है क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स। तो ट्वेंटी सिक्स का राइट आंसर होगा आपके option number B. Twenty seven number question आपके सामने है, ट्वेंटी सेवन का आपको आंसर देना है साथ में, और इसका राइट आंसर होगा आपके ऑप्शन नंबर डी प्रोवाइडर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट का आपको राइट आंसर देना है। इसका एन आई एस जी की आपको फुल फॉर्म बतानी है। तो ऑप्शन नंबर ट्वेंटी एट का A national institute for smart government, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए क्या रहेगा, राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty nine, twenty nine question का आपको राइट आंसर देना है कि आपको बताना है वर्तमान में डाकघर के एटीएम में कैसे मैनेजमेंट और कैश लोडिंग वेंडर कौन है, कैश लोडिंग का वेंडर कौन है। तो इसका राइट आंसर मैं आपको बता दूं एजीएस है, कंपनी है वो इसका वेंडर है। एटीएम के अंदर कैश डालने का काम कौन सी कंपनी करती है, एजीएस। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको बताना है कि इनमें से इनकोरेक्ट एक्सप्लेन करना है कौन है। तो आपको एसएसओ की सिंगल साइन ऑन ठीक है, D P S S M की फुल फॉर्म भी ठीक है, और सी बी एस की फुल फॉर्म आपको यहाँ पर क्या है, गलत है, कोर बैंकिंग सॉल्यूशन होता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पर क्या रहेगा आपके, गलत रहेगा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन का आपको बताना है वरिष्ठ नागरिक जो आपके सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम होता है कौन सा विकल्प गलत है, ये ऑप्शन आपको बताना है। थर्टी वन के अंदर भी कौन सा यहाँ पर क्या होने वाला है, रॉन्ग होने वाला है। तो यहाँ पर आपके राइट आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर बी। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर क्या रहेगा, राइट रहेगा। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर क्या रहेगा, राइट। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने thirty two, the payment full maturity under project saving. तो आपको बताना है संरक्षित बचत योजना के पूर्व परिपक्वता मूल्य का भुगतान मूल्य वर्ग के खाते में परिपक्वता मूल्य तथा सीमित होगा, क्या होगा इसका पेमेंट ऑफ फुल मैच्योरिटी के अंदर सेविंग स्कीम के अंदर आपको पूछा गया है कि स्थायी होगा। तो थर्टी टू नंबर क्वेश्चन का आपके राइट आंसर होगा सौ रुपये, यहाँ पर क्या होना चाहिए, स्थायी होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी थ्री, तो इसका राइट आंसर होगा आपके option number B. Next question की ओर बढ़ते हैं हम, थर्टी फोर के अंदर बढ़ते हैं कि अगर कोई आदमी है पचपन हज़ार रुपये का भुगतान करने के लिए कोई स्पीड पोस्ट बुकिंग कराता है उसको छूट कितने मिले की मिलेगी, तो पाँच परसेंट की यहाँ पर छूट मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सीओडी का पाँच हज़ार रुपये है, जहाँ वसूल की जाने वाली राशि क्या रहेगी? सीओडी सुविधा का लाभ उठाने के लिए अतिरिक्त शुल्क क्या है, जहाँ प्राप्तकर्ता से वसूल की जाने वाली राशि पाँच हज़ार रुपये है। तो इसका राइट आंसर क्या है? तो थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर होगा आपके बीस सौ रुपये। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर सीओडी की जगह क्या आना था? वीपी वीपीपी सीओडी फैसिलिटी पूछा, COD facility amount to be recovered from address of R S पाँच हज़ार, सीओडी है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स के अंदर आपके राइट आंसर होगा option number A. Next question की ओर बढ़ते हैं हम थर्टी सेवन, थर्टी सेवन का राइट आंसर होगा आपके ऑप्शन नंबर बी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं थर्टी एट, सौ से अधिक माई स्टैम्प सीटलेट सीट को खरीदने पर प्रतिशत की छूट कितनी मिलती है? थर्टी एट क्वेश्चन के अंदर हम बात करें तो हमें फिफ्टी ट्वेंटी परसेंट की छूट मिलती है अगर सौ रुपये के माई स्टैम्प हम खरीदते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नाइन, थर्टी नाइन का ऑप्शन नंबर हमारा राइट रहेगा ए और फोर्टी के अंदर रहेगा हमारा option number B, forty one के रहे, अंदर रहेगा, थर्टी नाइन के अंदर रहेगा हमारा ए और फोर्टी के अंदर रहेगा हमारा डी, फोर्टी के अंदर हमारा रहेगा डी और फोर्टी वन के अंदर राइट आंसर रहेगा हमारा डी, फोर्टी वन के अंदर भी हमारा क्या रहेगा डी और फोर्टी टू के अंदर रहेगा हमारा B, option number B. Forty three के अंदर आपका राइट आंसर रहेगा option number A. Forty four question के अंदर हम देखें तो इसका राइट आंसर भी हमारा रहेगा option number D. Next question की ओर हम बढ़ रहे हैं, फोर्टी फाइव हमारा है, इसका भी राइट आंसर आपके रहेगा डी। और फोर्टी सिक्स के अंदर राइट आंसर देखें तो हम इसकी बात करें तो ऑप्शन नंबर ए हमारे यहाँ पर क्या रहने वाला है, राइट रहने वाला है। तो फोर्टी सेवन के अंदर अगर हम बात करें तो फोर्टी सेवन का भी यहाँ पर राइट आंसर रहने वाला आपके option number head sorting assistant, option number C. Forty eight के अंदर हम बात करें तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। फोर्टी नाइन के अंदर अगर आप देखें तो इसका राइट आंसर भी हमारा रहेगा ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका लास्ट क्वेश्चन अनपेड, तो इसके अंदर आपको बताना है राइट आंसर। तो इसका टी स्टैम्प राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर फिफ्टी का ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। तो इसी के साथ जो डी ओ पी क्वेश्चन है वो आपके पचास कंप्लीट हो चुके हैं और इसके आंसर लगभग 99% आपको 99.9% आपको एक्यूरेसी के साथ बताए गए हैं। फिर भी कोई भी गलती रह गई है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो आपका ये पेपर था जो काफ़ी लेंथी था, अगर ऐसे A B C D option he answer बताए हैं उसी में काफ़ी टाइम लग गया है, लंबी वीडियो बन गई है। तो अगर हम डिटेल से बात करते तो काफ़ी टाइम लग जाता, लेकिन ये हम डिटेल से भी सभी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हम हल करेंगे आगे आने वाले 2022 के एग्जाम के अंदर, चाहे G D S to M T S का हो, चाहे G D S to P A का हो, चाहे G D S to postman का हो, जो भी हमारे पी एस सी पोस्टमैन और एम टी एस के लिए जितने भी एग्जाम होते हैं उन सभी के बारे में हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर करेंगे। लगभग उन्नीस से जो सिक्सटी परसेंट क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं तो उनका भी हम अध्ययन करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। और जो आपके सेकंड पार्ट बी है इसका सॉल्यूशन अभी आपको थोड़ी देर बाद आपको उपलब्ध हो जाएगा। हमारी टीम ने इसका सॉल्यूशन कर लिया है, लेकिन नेटवर्क कम होने के कारण वीडियो अपलोड नहीं हो पाई है। तो आपको पार्ट ए और पार्ट बी दोनों का जो सॉल्यूशन है मिल जाएगा। और पेपर थर्ड का भी आपको कुछ समय बाद यानी कि नेक्स्ट अगले दिन आपको इसका सॉल्यूशन भी मिल जाएगा। तो धन्यवाद, थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक कर दें और अपने जितने भी साथी हैं उनको शेयर करें ताकि बताएं आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं, कमेंट बॉक्स में वो भी लिखें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।